और रामविलास जी का फोटो फेंक करके फिर थूक काहे चाट रहे हैं, क्या Chirag जी को फिर बाप बाप कर रहे हैं।
नरेंद्र Modi को भी आपने ललकारा था और Nitish कुमार को भी ललकारा था कि अगर दम है तो पूर्णिया से अकेले चुनाव लड़कर दिखाए।
तो तू भी बांटो ना, थोड़ा क्या रोकता है, तू भी अपने विधानसभा के क्षेत्र से ले आते। चुनाव में बांटने के लिए पैसा होता है और साढ़े चार साल इन लोगों को लूटने के लिए होता है। तो ये लोग मालिक बन जाते हैं चुनाव के बाद, pappu yadav बेटा बना रहता है। सत्ता में रह करके, इतना दिन सत्ता में रह करके अकेले लड़ने की हिम्मत ना हो तो ये कैसी राजनीति और कैसी सेवा। और राजद भी और Nitish जनता दल यू भी लड़े लड़े थे तो तय सीट पर आया अकेले।
जेडीयू को हराने के लिए pappu yadav पूर्णिया से चुनाव लड़ रहे हैं।
लोकसभा में लड़े तो जीरो पर आए थे, Nitish जी लड़े थे तो दो पर आए थे।
सत्ता में बैठे लोग ये pappu yadav पर आरोप लगा रहे हैं कि pappu yadav हमेशा से बीजेपी का बी टीम का काम करते हैं।
कोरोना से दुनिया डरती थी, हम कोरोना को डराए थे।
जेडीयू को हराने के लिए pappu yadav पूर्णिया से चुनाव लड़ रहे हैं। अभी पूर्णिया का वर्तमान सांसद संतोष कुशवाहा है जो जेडीयू से आते हैं।
पटना बाढ़ में सब सोए हुए थे और हम ग्यारह दिन जग करके दूध और पानी रोटी पहुंचाते थे। मैं भी अकेले कहीं लड़ता हूँ और सब लोग अकेले अकेले बिना गठबंधन के लड़े, तो सबको औकात का पता चले। ना हमको हिंदू मियाँ करने आता है, ना जात पात का पता है। हम आंगन के और घर का रिश्ता है मेरा। सारे दल के नेता गांव गांव घूमते थे तब हम चुनाव जीतते थे गिनीज बुक से। चार लाख, साढ़े तीन लाख, तीन लाख।
नमस्कार, आप जुड़ गए हैं BOLE BHARAT से और मैं हूं कुमार मनीष। अभी हमारे साथ जाप पार्टी के सुप्रीमो और पूर्व सांसद pappu yadav जी हैं। स्वागत है आपका BOLE BHARAT में।
धन्यवाद।
2024 लोकसभा चुनाव को लेकर बिगुल आप पहले ही फूंक दिए। हो सकता था कि गठबंधन से आप लड़ेंगे, लेकिन मधेपुरा छोड़ पूर्णिया से अकेले ताल ठोक दिए हैं।
आ, हम सात बार में पांच बार निर्दलीय चुनाव जीते। आज़ाद हिंदुस्तान में पहली घटना। बिहार में आज तक काली पांडे को छोड़ के कोई निर्दलीय चुनाव नहीं जीता, वो भी एक बार। सारे दल के नेता गांव गांव घूमते थे तब हम चुनाव जीते थे गिनीज बुक से। चार लाख, साढ़े तीन लाख, तीन लाख। और साढ़े चार साल, पाँच साल हम रोड पर और गांव में रहते हैं। साढ़े चार साल बिहार में रहते हैं और पाँच महीना अपने क्षेत्र में रहते हैं। हम ट्वीट ट्वीट का खेल नहीं खेलते हैं और हम जात पात हिंदू मियाँ नहीं करते हैं, समझे। तो ना हमको हिंदू मियाँ करने आता है, ना जात पात का पता है। हम आंगन के और घर का रिश्ता है मेरा। मेरा रिश्ता, मैं जमात की बात करता हूँ और पैसेंस के साथ सेवा करते हैं, राजनीति नहीं आती। हमारे जीवन का जो सबसे बड़ी ऊर्जा है वो है लोगों के लिए जीना, उसकी मदद करना। हर तरह के क्राइसिस, संकट, परिस्थितियों के साथ आम आदमी के साथ खड़ा रहना। और आम आदमी मेरे लिए भगवान की तरह है, चाहे वो जिस तरह का क्राइसिस हो, हिंदुस्तान में हो या घर में हो या घटना में हो। आज छपरा से आ रहे हैं, कभी कहीं से आएंगे। तो इसमें इसको राजनीतिक आईने से इसलिए नहीं देखा जा सकता कि हम दिल्ली पटना रहते ही नहीं हैं। हमारी 40 साल की सामाजिक जीवन में राजनीति सिर्फ चुनाव में होती है, उसके पहले हम सिर्फ सेवा और मदद करते हैं। तो मधेपुरा हो, पूर्णिया हो, कोसी सीमांचल में जब पूरा का पूरा गैप हो गया सब कुछ, किसी भी तरह के जो राजनीतिक लंबा एक जो लीडरशिप गैप हुआ, हमारे पहले बहुत सारे लोग कोसी में लालू जी, शरद जी, बीपी मंडल के भूपेंद्र राव के बाद, ललित नारायण मिश्रा जी के बाद, जब सबसे बड़ी राजनीति कर्पूरी ठाकुर जी ने किया, और पूर्णिया में भोला पासवान शास्त्री जी अन्य लोग, तो उसके बाद तस्लीमुद्दीन साहब से लेकर के बहुत सारे लोग आए। जब राजनीतिक जीवन में इन लोग का अवसान हुआ तो तिरासी में हम मुखिया बने, नब्बे से लेके अभी तक सड़कों पर रहे और बिहार का लगभग घर को मैंने देखा। तो बहुत क्लियर है कि कोसी सीमांचल की अपेक्षा जो सत्ता बनती है सबसे ज़्यादा संख्या बल मिथिला कोसी सीमांचल की होती है। और हम बाढ़ से भी, बीमारी से भी, सारी चीज़ों से परेशान है। सबसे ज़्यादा पलायन कोसी सीमांचल है। तो हमारा मुद्दा ही गडकरी ने आके कह दिया था कि देश में इतनी बड़ी विकास की राजनीति हमने आज तक नहीं सुनी ना देखी, मंच से कहा, और अवार्डेड रहे पांच बार चार बार। तो इसीलिए क्या राजनीति करने हमें आती नहीं है। पूर्णिया, मधेपुरा, कोसी सीमांचल मेरे सांसों में है, मेरे खून में है, मेरा जीवन है। मेरा रिश्ता आंगन और घर का है, राजनीति का नहीं है। मेरे राजनीति को तय कोसी सीमांचल करती है। तो इसीलिए बेफिक्र रहें, हम 24 घंटा सड़कों पर रहते हैं हमको किसी के कंधों के सहारे राजनीति नहीं करनी होती है। माँ के आंचल में और पिता के छाया में हम राजनीति करते हैं और वो है कोसी सीमांचल।
pappu yadav तो पूरा बिहार भ्रमण करते हैं, फिर पूर्णिया को चुनना, क्या पूर्णिया के जनता पर काफी विश्वास है pappu yadav को?
जो संघर्ष, जो लड़ना मरने का जज्बा, जो विनम्रता, बिना जात पात, पूर्णिया कभी जात पात नहीं देखता है। पूर्णिया हमेशा पप्पू बेटे को देखता है। वहाँ जाति की राजनीति नहीं है किसी भी कीमत पर। इसको आप ऐसे समझ लीजिए। बहुत क्लियर हैं हम। पूरी दुनिया में जाति की राजनीति होती है, सिर्फ पूर्णिया है जहाँ जाति की राजनीति नहीं के बराबर होती है। हिंदू मुसलमान नहीं के बराबर होती है। बस वो अपना लक्ष्य तय करते हैं। दिल्ली और पटना पूर्णिया कोसी सीमांचल है। नब्बे में आप लोगों का जन्म नहीं हुआ होगा तब हम तेईस घंटा बिजली देते थे। किसी का जन्म नहीं हुआ होगा तब हम नाइन्टी वन में पूरी अस्पताल की व्यवस्था बिहार की जनता को दिए थे। और कोचिंग माफिया के खिलाफ लड़े थे तो हमारे दो दो छोटे भाई को गोली लगी थी, दोनों मारे गए, राजेश टाइगर और जादवेंदु। सबसे ज़्यादा हमला pappu yadav पर था। तो हमारी तीन व्यवस्था थी, बिजली, अस्पताल और कोचिंग, और तीनों हमारे लिए चैलेंजेबल था। तो हम उस वक्त इतिहास लिखते थे, आज नहीं। तो हम इतिहास पढ़ने वाले नहीं हैं, इतिहास लिखने वाले हैं। और ये इतिहास लिखने का जो संघर्ष का मादा दिया वो पूर्णिया की ज़मीन, धरती और कोसी की धरती और सिंहेश्वर की धरती ने दिया है। तो इसीलिए जब चारों तरफ से नाउमीद होते हैं राजनीतिक रूप से, तब फिर सारा स्नेह पूर्णिया के गोद में मिल जाता है। तो इससे बड़ा सौभाग्य क्या होगा।
सत्ता में बैठे लोग ये pappu yadav पर आरोप लगा रहे हैं कि pappu yadav हमेशा से बीजेपी का बी टीम का काम करते हैं। अभी पूर्णिया का वर्तमान सांसद संतोष कुशवाहा है जो जेडीयू से आते हैं, तो क्या जेडीयू को हराने के लिए pappu yadav पूर्णिया से चुनाव लड़ रहे हैं?
pappu yadav पहले जी होता है कि दांत, हम ना चार बार एमपी रहे हैं, मेरी ना बपोती है। लोग दल से हैं, पूर्णिया हमको बेटा के रूप में निर्दलीय ना रहा है। और बीजेपी के साथ तो सब लोग ना, हम जितना खतरनाक ट्वीट और जो लड़ाई कांग्रेस के साथ हम और मैडम और हमारी लड़ाई है, नदी के दो किनारे, सबको डर है ईडी सीबीआई जेल जाने का, पकड़ाने का। हम pappu yadav को कौन सा ईडी सीबीआई, हम तो कोरोना में चौंतीस करोड़ रुपया, हम तो बाढ़ में ग्यारह करोड़ रुपया, हम तो चुनाव हारे थे तब ना पटना की सेवा किए थे, और दोबारा हारे तो कोरोना की सेवा किए।
तो हम तो सबसे ज़्यादा मेरी लड़ाई वैचारिक रूप से बीजेपी के खिलाफ रही। एनआरसी में सबसे ज़्यादा सभा pappu yadav ने किया, सबसे ज़्यादा सबसे ज़्यादा मुद्दों पर, तीन तलाक पर जो सवाल मैडम रंजीत रंजन का, pappu yadav का, इन सब चीज़ों का है। एनआरसी में कभी निकले थे ये लोग? अब बीजेपी के साथ सियासत राजनीति में तो केंद्र में वीपी सिंह ने भी सरकार बनाया, यहाँ आ रहा जनता दल भी बीजेपी के साथ बनाया, Nitish जी सत्रह साल उनके साथ रहे, ममता दीदी रही, सब रही। कोई बीजेपी से अछूता है? अब pappu yadav या जो लोग राजनीति करते हैं, अकेले अकेले राजनीति किया था तो तेईस सीट पर आए थे, जीरो पर आउट हो गए थे, दो सीट Nitish जी पर आए थे। ममता दीदी अकेले लड़ी तो बीजेपी की भी टीम हो गई। कम्युनिस्ट ही बोलेगा, कम्युनिस्ट को आ, आ, तेलंगाना लड़ेगी तो बीजेपी भी टीम हो जाएगा, सरकार में वो नहीं लड़ेगा। बीजू जनता दल लगातार लड़ रहे हैं तो बीजेपी की भी टीम हो गई। अरविंद केजरीवाल अकेले लड़े थे तो क्या कहता कांग्रेस की बीजे बीजेपी की बी टीम है ये। लोग तो बोल ही रहे हैं अरविंद केजरीवाल को कि बीजेपी अन्ना हजारे के आंदोलन में बीजेपी और आरएसएस का साथ था। तो अब क्या हो रहा है? तो इसीलिए जो फ्रंट लाइन पर है लड़ता है, और ये सब भाषा उन लोगों का है जिनको सिर्फ घर में बैठ के राजनीति करना, जात पात करना, हिंदू मियाँ करना, सिर्फ राजनीति की ठगबाजी करना, जो पैसे को लेके राजनीति करते हैं, ऐसे लोग गंदी खेल खेलते हैं। pappu yadav का मिट्टी है, pappu yadav का आंगन है, pappu yadav की खुशबू है और pappu yadav की ज़िंदगी है। हम कोई कंप्रोमाइज़ नहीं करते हैं दुनिया में, कोई कोई मतलब कोई कंप्रोमाइज़ दुनिया में अपने विचारों से नहीं करते। और मेरा सिर्फ मुझे ना बीजेपी का पता, ना किसी जात धर्म का पता है। इंसानियत, इंसान मेरे लिए भगवान है और इसके अलावा मेरा कोई दूसरा लक्ष्य नहीं है। तय जनता करती है, कोई और नहीं करता।
जिस दिन आप पूर्णिया से शंखनाद किए थे, एक आखिरी सवाल, जिस दिन आप पूर्णिया से शंखनाद किए थे उस दिन खुले मन से आप ये चैलेंज दिए थे कि अगर दम है तो चाहे एनडीए गठबंधन का हो या इंडिया गठबंधन को हो, कोई भी अकेले चुनाव लड़े। जैसे Tejashwi यादव को भी आपने ललकारा था, नरेंद्र Modi को भी आपने ललकारा था और Nitish कुमार को भी ललकारा था कि अगर दम है तो पूर्णिया से अकेले चुनाव लड़कर दिखाए।
मैंने क्या कहा कि बिना गठबंधन के नरेंद्र Modi भी लड़ ले, राजद भी और Nitish जनता दल यू भी लड़ ले। लड़े थे तो तेईस सीट पर आए अकेले, लोकसभा में लड़े तो जीरो पर आए थे, Nitish जी लड़े थे तो दो पर आए थे, और हम चौदह में दोनों वाइफ हस्बैंड विपरीत परिस्थिति में बारह साल जब हमें समाज से अलग थलग रखा गया, तब हम तब भी हीरो थे, आज भी जनता के बेटा हैं और जनता ने हीरो बना के रखा है। कोरोना से दुनिया डरती थी, हम कोरोना को डराए थे। पटना बाढ़ में सब सोए हुए थे और हम ग्यारह दिन जग करके दूध और पानी रोटी पहुंचाते थे। सवाल वहाँ कीजिए, हर मुद्दे और हर विचारधारा पर लड़ने वाला व्यक्ति तो यही ना कहेगा कि घर में दिल्ली में पटना में बैठ के जात पात की राजनीति, जब गठबंधन की राजनीति आप करते हो, काहे करते हो? छोड़ दो, अकेले लड़ो। जब चंद्र पंद्रह साल, बीस साल, दस साल नरेंद्र Modi जी, तो आप बिना गठबंधन के राजनीति करते हैं। जिसको गाली गलौज उसी को पैर थूक थाक चाट के रामविलास जी का फोटो फेंक करके फिर थूक काहे चाट रहे हैं? काहे Chirag जी को फिर बाप बाप कर रहे हैं? काहे निषाद को वहाँ से संजय निषाद को दल में आए, काहे फेंक तो दिए थे कौन पटेल को, फिर काहे पैर पकड़ लिए हैं? अलगाववाद से सबसे ज़्यादा बीजेपी ने समझौता किया, तो क्या बोलोगे उसको? महबूबा को कौन साथ लिया था? और सबसे ज़्यादा बेईमान का साथ लेने वाला बीजेपी मणिपुर में कहा ये सबसे बड़ा भ्रष्ट है, सरकार बना लिया। और अजीत पवार और सबको भ्रष्ट कहता था, सरकार बना लिया। और सबसे ज़्यादा उग्रवादी आतंकवादी कहने वाला मुख्तार अंसारी को बेटे को गठबंधन में ले लिया। तो उनसे पूछिए ना, pappu yadav का तो चरित्र एक ही है, देना और बांटना और लोगों के लिए जीना और सिस्टम के खिलाफ लड़ना। हमसे काहे का पूछते हैं? हमारा तो, मेरी तो सांस है। और मैंने तो कहा कि अकेले अकेले लड़ोगे, इंडिविजुअल लीडरशिप दुनिया में पूछ लो, सामने रख करके दुनिया जवाब देगा pappu yadav और Modi और सबके बारे में। इंडिविजुअल अकेले अकेले लड़े ना, पता चल जाएगा सबको। मैं यह कह रहा हूँ, मैं भी अकेले कहीं लड़ता हूँ, सब लोग अकेले अकेले बिना गठबंधन के लड़े तो सबको औकात का पता चलेगा। जात का अलग अलग जात का गठबंधन करके है तो आप सत्ता में रह करके, इतना दिन सत्ता में रह करके अकेले लड़ने की हिम्मत ना हो तो ये कैसी राजनीति और कैसी सेवा? पहले अपने बारे में झांके ना, दूसरे के बारे में क्या करते चले।
बस एक आखिरी सवाल रहेगा, pappu yadav, pappu yadav रोज रोज बिहार भ्रमण करते हैं, हर जगह जाते हैं, बोलते हैं कि इतना पैसा मैंने खर्च कर दिया, रोज लाखों रुपया, दो लाख रुपया खर्च, pappu yadav पैसा लाते कहाँ से?
ये क्या बात करते हैं यार, तो हम बोलते हैं खर्च कर दिए तो सोशल मीडिया पर है।
नहीं, ये सत्ता
सत्ता दल क्या बोलता है, वो लोग माल कमाए जिसके पास मोटरसाइकिल नहीं था, मेरे परिवार के बारे में जानेगा ना आप। यदि हम दोस्त से पैसा उधार करके बांटते हैं तो पेट में दर्द क्यों है? तुम भी बांटो। यदि हम कोटा से ट्रेन भेजे या सब बस से हम आदमी लाए तो तुम भी बांटो ना, थोड़ा क्या रोकता है? तुम भी अपने विधानसभा के क्षेत्र से ले आते। चुनाव में बांटने के लिए पैसा होता है और साढ़े चार साल इन लोगों को लूटने के लिए होता है। तो ये लोग मालिक बन जाते हैं चुनाव के बाद, pappu yadav बेटा बना रहता है, हम सेवक बने रहते हैं। एक बार चुनाव जीतता है तो मालिक बन जाता है, करोड़ों अरबों कमा लेता है। हमारे पास अपना घर नहीं होता है।
सब कुछ उनका होता है। तो किनको कौन रोक रहा है किनको बांटने में, मदद करने में? करे सेवा, तो सबको अधिकार है। pappu yadav कहाँ से लाता है? तो ईडी सीबीआई नरेंद्र Modi के पास ही है, उसको पता लगने दो। तुम काहे ले बेचैन हो? जब हम बेचैन नहीं हैं बांटते बांटते डेली, तो तुम काहे ले बेचैन हो? तुम लोग सब लुटेरे हो तो तुम क्यों नहीं बांटते हो? इन लोगों का कोई काम नहीं है, इन लोगों को कोई अच्छा काम नहीं आता है सिवाय गाली गलौज के, जात पात के, हिंदू मियाँ के। इस देश में जनता भी तो अजीब है ना, पाँच किलो अनाज अब फ्री में लेके हिंदू मियाँ जात पात करके राजनीति करते हैं, इसलिए नेता मस्त है। वो भगवान जो नहीं देखा उसको चढ़ाता है, हम जनता को भगवान मान के चढ़ाते हैं, यही फर्क है।
तो ये थे हमारे साथ पूर्व सांसद pappu yadav ने देखिए किस तरह से पूर्णिया से अकेले ही ताल ठोक दिए, शंखनाद कर दिए हैं।